हाई। आज बात करेंगे एक ऐसे आर्टिस्ट के उपर जिसके बारे में बहुत से यूट्थे चैनल बात नहीं करते हैं। रीजन एकदम सिंपल सा है सारे रियक्शन चैनल, रिव्यू चैनल उसी आर्टिस्ट के उपर बात करते हैं जिनके गानों पर मिलियन्स ओफ व्यूज होते हैं मैं आप लोगों को अपना पॉइंट अफ यू बताऊं तो जो इनसान गाने का अच्छा होना या बुरा होना गाने के व्यू से डिसाइड करता है वो इनसान टोनी करकर का फैन है और क्या मैं आप लोगों को एक बहुत ही इंपोर्टन बात बताने जा रहा हूँ गौर से सुनियेगा आपकी फ्यूचर में बहुत काम आएगी इस गाने का म्यूजिक दिया है प्रॉफिक सीने लिरिक से हैपी राइट कोटी के और वीडो नाइट के तो रहा है तो सुनते हैं गाने को की गाना कैसा है लास्ट तक जरूर बने रहीएगा लास्ट पे में गाने को रेट करता हूँ आउट ओफ पाइव स्टार्स कि मुझे ये गाना कैसा लगा और चैनल को तो करते हैं वीडियो को शुरू तो करते हैं वीडियो को शुरू मेरे सामादी तू ही है रचाँ तू जिदेगी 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 कॉम्पोजिशन हर चैन मेरे दिल मिलके मेरे सामादी तू है तू ही वचाँ तेरे ली ता मैं दुनिया ते आया यारा तू ता मेनू हसना सखाया यारा तू ही मेरे साते मेरी रूवी कलमक दिये के तू है मेरी जान यारावे तेरी देनू आहाँ तरसे आसी पाड़ी वांगो पार जा मेरे नाल तू रखोगा तेलनू राड़ी वांगो मेरा इश्क ये तेरे तू वना आहाँ वीडियो आहाँ वीडियो तू ही वजा यार आपी डाय-कोटी एवीन होजभा ऑजयो पामादेरी आजी डेवा एक्या-की हो भी नाजदा मेरे सामधी तो ही है अज़ा तू सिंदेगी छे आया सिंदेगी मिल की हर चैन मेरे दिल मिल की देनू यार कहां यार कहां कि अब प्रॉफिक्सी गाना स्टार्ट करते हैं और बीट ड्रॉप होती है तो मेरा रियक्शन कुछ ऐसा था हां तो गाइस हसी मज़ाव को रखते हैं साईड में तो जो गाने की कॉंपोजिशन थी बहुती खुबसूरत composition थी बहुती प्यारी composition थी और प्राफिक सी ने उस composition को प्यार से निभाया भी बहुती बखुबी निभाया उन्होंने उनकी voice एकदम suit कर रही थी इस composition को music की बात करूं तो music का production बहुती ज़्यादा अच्छा था soothing सा music था beats थी बीच में और एकदम clear sound कर रहा था music बावजूद इसके कि music में बहुत सारी चीजे तो नहीं थी लेकिन मुझे फिर भी अच्छा लगा गाने में जिसी requirement थी music की उन्होंने वो requirement पूरी की है मतलब मुझे अच्छा लगा music गाने का बात करूं lyrics की तो lyrics भी बहुती ज़्यादा emotions से बरे हुए थे इस गाने में ये decide करना बहुती ज़्यादा मुश्किल है कि ज़्यादा अच्छी चीज कौन सी थी music, compositions, lyrics मतलब जब गाने में सब कुछ थोड़ा थोड़ा अच्छा हो तब जाके एक perfect गाना बनता है और ये गाना वैसे ही एक perfect song है आते हैं सिदे चल रहा था पूरा बीच में एक जगा पे lyricist का नाम आया है पी राइकोटी थोड़ा सा awkward सा लगा एक दम जबरदस lyrics चल रहे थे बीच में वो थोड़ा सा अजीब सा लग रहा था इस वज़ए सा मैं half point काटता हूं इस गाने का बात करूं मैं वीडियो की तो वीडियो का production काफी जादा अच्छा था शौट्स काफी अच्छे लिए गए थे बाकी जैसा होता है वैसी वीडियो थी कुछ ज्यादा extraordinary चीज नहीं थी वीडियो में